यार आप देख रहे हैं Dabang Rajdhani और मैं हूं आयुष वैष्णव। कुरुद शहर में स्थित अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम, जी हां, कुरुद शहर में स्थित अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम, जिसका निर्माण सन 2019 में मंत्री, यहाँ के पूर्व मंत्री छत्तीसगढ़ के और वर्तमान विधायक अजय चंद्राकर जी के द्वारा करवाया गया था। आज इस अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम की हालत दिन ब दिन खस्ता होती जा रही है, ऐसी हमें सूचना मिली और आज हम पहुंच चुके हैं उसी स्पॉट पे। आइए आपको सबसे पहले मिलवाते हैं अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम में बच्चों को ट्रेन करने वाले दो मास्टरों से। उनके बाद हम आपको बताएंगे यहाँ की समस्याएं।
जी, मेरा नाम फलेश निर्मलकर है और मैं एक स्पोर्ट टीचर हूँ और ये हमारे सहभागी।
जी, मेरा नाम राहुल जगत है, मैं एक एथलेटिक्स का प्लेयर हूँ।
ओके, यहाँ पर कौन कौन सी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है अभी के समय पर, आप बताइए, खुल के बताइए। Dabang Rajdhani news पे आपको कोई डरने की आवश्यकता नहीं है।
जी भैया पता।
जी, अभी वर्तमान समय में यहाँ लगभग डेढ़ साल हो गया, लगभग लाइटें यहाँ की जल नहीं रही हैं और यहाँ का बोर्ड लगभग बहुत समय, लंबे समय से बंद है। यहाँ पीने के लिए पानी नहीं है। प्लेयर्स यहाँ पानी लाने के लिए ये बगल में जो बोर चल रहा है देवांगन भवन का, वहाँ से पानी लाते हैं। प्लेयर्स की ये स्थिति है कि अगर यहाँ पे यहाँ पे अगर कोई प्लेयर बेहोश हो जाए तो वो उनको फिर भाग के वहाँ से पानी लाना पड़ेगा। यहाँ पे पानी है ही नहीं, यहाँ तक कि गर्ल्स के लिए यहाँ पे वॉशरूम तक नहीं है। और ट्रैक का ये हाल है कि अगर कोई भागता है तो वो आए दिन इंजर्ड होते रहता है। और यहाँ पे कुछ दिन पहले घास घास का हाइट ये पाँच फीट के करीब थी। एक आदमी अगर उस पार खड़े हो जाए तो वो दिखता नहीं था आर पार।
दिखता नहीं।
और ट्रैक्स ट्रैक्स को तो पूछे मत, आए दिन प्लेयर इंजर्ड ही हो रहे हैं। अगर प्लेयर्स ऐसी अभी तक लगभग बहुत प्लेयर हम लोग के इंजरी इंजरी में चल रहे हैं।
अभी तक कितने प्लेयर इंजर्ड हुए होंगे?
अभी लगभग सबके पैर में सीन बोल रहा होते ही रहता है, सीन पेन होते रहता है, एंकल ट्विस्ट की प्रॉब्लम आते रहती है, नी में दर्द होता है, यही सभी चीज़ें आते रहते हैं।
ओके,
और ग्राउंड उबड़ खाबड़ की वजह से एंकल ट्विस्ट बहुत ज़्यादा होता है सबका।
इतनी सारी अभी आपने समस्याएं हमें बताई, आपने अभी तक शिकायतें की किसी विभाग पे या फिर किसी जनप्रतिनिधि के पास?
आ, जी, हम लोग ने बहुत बार प्रयास किया था, हमने नगर पंचायत को भी बोला था, किंतु उनके द्वारा हमेशा यही जवाब मिलता है कि ग्राउंड हमारे अंडर में नहीं है करके।
जी। तो आपको और किसी क्षेत्रों से अभी तक यहाँ कोई भी सहयोग नहीं मिल पाया, कोई सहायता नहीं मिल पाई यहाँ की स्थितियों को ठीक करने में?
आ, जी, केवल आश्वासन प्राप्त हुआ है अभी सभी जगहों से।
आश्वासन प्राप्त हुए कितने समय हो गए?
आश्वासन प्राप्त हुए करीब एक डेढ़ महीना हो गया हम लोग को।
और ऐसे आश्वासन कितने बार मिले होंगे अभी तक?
ऐसे आश्वासन हम लोग को दो से तीन बार मिल चुके हैं।
कोई आश्वासन के बाद कोई उचित कार्य देखने को मिला?
और लगभग आ, केवल कुछ कर्मचारी भेज दिए जाते हैं, केवल वो ऊपर ऊपर से घास छील देते हैं, वो भी ठीक से काम नहीं करते। लगभग एक साइड का घास छीलते छीलते दूसरा साइड वो घास फिर रुक जाता है। लास्ट टाइम हम आए थे घास छीलने के लिए, वो उनका वो लोग किए नहीं, उनका काम हम लोग किए थे फिर कि प्रैक्टिस हम ही लोग को करना है तो हम ही लोग को करना पड़ेगा करके। लगभग दो बार हो गया हम लोग ग्राउंड अपने पैसे से बनवाए हैं, अपने पैसे से बनवाए हैं ट्रैक को।
ओके, ग्राउंड आप सभी अपने पैसे, मतलब एक शासकीय स्टेडियम में यहाँ पर ट्रेनिंग करने आने के लिए, सॉरी, यहाँ पर ट्रेनिंग करने आने वाले एथलीट्स अपने पैसे से यहाँ पर ग्राउंड को बनवा रहे हैं, जबकि ये एक शासकीय स्टेडियम है। ये सवाल है सबसे बड़ा, जिस भी विभाग के अंदर ये स्टेडियम आता है उनसे हमारा सवाल है कि आखिर ऐसा क्यों? स्टेडियम के मेंटेनेंस के लिए जो पैसा आता है, जो फंड आता है, आखिर वो कहाँ गया? यहाँ पर ना पानी की व्यवस्था, यहाँ पर ना बिजली की व्यवस्था, यहाँ पर ना शौचालय की व्यवस्था, तो आखिर मेंटेनेंस टीम क्या कर रही है जिन्होंने इस स्टेडियम का निर्माण किया और अभी जिनके हाथ पे है यहाँ का मेंटेनेंस? ये सबसे बड़ा सवाल है। आइए आपको करीब से दिखाते हैं यहाँ पर की प्रमुख समस्या। ये देखिए धूल भरी ट्रैक,
ये भी पूरा ऊपर नीचे हो।
ये देखिए ऊपर नीचे है और धूल भरी ट्रैक। करीब से दिखाओ, थोड़ा नीचे करके दिखाओ इसको। और ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये देखिए क्या बढ़िया हाल है। ट्रैक, ट्रैक के बगल में जो आपके चलने के लिए जगह बना हुआ है, छोटा सा ये CC type, CC road type का, और उसके बीच में आप देखिए कैसे ये नालियों के ये जो ऊपर के ढक्कन होते हैं वो कैसे खुले हुए हैं। बड़ी अच्छी व्यवस्था है ये अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम पे, जहाँ पर कोई भी व्यवस्था सही तरीके से नहीं दिख रही है। बड़ी अच्छी व्यवस्था है। ट्रैक के पास कचड़े जले हुए, ऐसा ढेर कोई लगाता है क्या? ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए इधर आइए। और ये कौन से पार्टी का है? हम किसी पार्टी के विरोधी या फिर समर्थक नहीं है, पर आप देख सकते हो यहाँ पर ये है कांग्रेस। किसका कार्यक्रम का कचरा ये तो साफ साफ यहाँ पर दिखाई दे रहा है, वो भी बच्चों के रनिंग ट्रैक के पास। क्या साबित करना चाहते हैं आप सभी? एक और तो आप कहते हो कि हम युवाओं को सपोर्ट कर रहे हैं, खिलाड़ियों को सपोर्ट कर रहे हैं, वो ऊंचे ऊंचे स्तरों पर जाकर राज्य का नाम बढ़ाएंगे। यहाँ पर उनके रनिंग ट्रैक पर आप कचड़े बिखेर के रखे हो, कचड़ों को जला के रखे हो। रनिंग ट्रैक पे आप लोगों ने जेसीबी चलाई, गाड़ियाँ चलवाई, रनिंग ट्रैक ऊपर नीचे उबड़ खाबड़ बन गया। फिर भी आपकी सरकार कहती है, आप कहते हैं कि हम अपने छत्तीसगढ़ के युवाओं के लिए, खिलाड़ियों के लिए लगातार काम कर रहे हैं। क्या काम कर रहे हैं? यही काम कर रहे हैं क्या आप? सर, सवाल है सरकार से, प्रशासन से और उन सभी विभाग वालों से जो इस गलती के लिए, इन समस्याओं के लिए जिम्मेदार हैं।
वर्तमान में यहाँ बैडमिंटन का एक नया हॉल बन रहा है, लेकिन हम लोग को एक प्लेयर से कोई दिक्कत नहीं है, सब खेले, सब आगे बढ़े, सबको आगे जाने का हक है।
जी।
लेकिन ये है कि आ, वो तो बन रहा है, हम लोग भी तो एथलीट, हम लोग को क्यों नज़रअंदाज किया जा रहा है? मेरा सवाल यही है बस सरकार से कि हम लोग क्या गलती की है जिसके लिए हम लोग को नज़रअंदाज किया जा रहा है। हम लोग भी तो एथलीट हैं, हम लोग भी अपने लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, देश का नाम ऊंचा करना चाहते हैं। आ, सब खिलाड़ी का सपना रहता है कि वो एक बार अपने देश, देश को रिप्रेजेंट करे, आगे बढ़े, आ, स्टेट नेशनल खेले। लेकिन हम लोग को अगर ऐसी सुविधा दी जाएगी तो हम स्टेट के डिस्ट्रिक्ट भी नहीं खेल पाएंगे। अगर, अगर प्लेयर्स को पहले प्लेयर्स ऑलरेडी अपने डाइट के टेंशन में, आ, वो फिजिकली पेन वो टेंशन में रहता है, फैमिली का टेंशन, पढ़ाई का टेंशन, गेम का टेंशन, इतने टेंशन उसके ऊपर ऑलरेडी रहता है, उसके बाद भी वो अगर ऐसे मेंटेलिटी लेके ऐसे ट्रैक में भागेगा तो निश्चित रूप से वो एक महीने तीन महीने के लिए इंजर्ड होगा ही होगा, उसका रिकवरी एकदम डाउन हो जाएगा, वो बेचारा मेंटली स्ट्रेस में चला जाएगा।
देख रहे हैं आप यहाँ पर समस्याओं, समस्याएँ किस तरीके से ढूंढ ढूंढ के, ढूंढ ढूंढ के, ढूंढ ढूंढ के लगातार सामने आ रही है। फिर भी शासन, प्रशासन, विभाग की टीम कोई कड़ी कार्रवाई नहीं कर रही है। सिर्फ और सिर्फ कार्यवाही के नाम पर और उचित व्यवस्था के नाम पर अपनी खाना पूर्ति कर रही है। आखिर ऐसा क्यों? और भी समस्याएँ हैं, आपको और दिखाते हैं करीब से कुरुद में स्थित इस अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम की समस्याएँ। आप देखते रहिए गौर से। बताइए आप सभी समस्याएँ बताइए, कोई दिक्कत नहीं है आप सभी।
वॉशरूम नहीं है, पानी नहीं।
यहाँ पर हमें पता चला है कि यहाँ पर शौचालय की व्यवस्था नहीं है। आप सभी लड़कियां हैं, आप सभी को पक्का दिक्कत जाती होगी। बताइए कितनी दिक्कत होती है?
बहुत दिक्कत होती है।
बहुत दिक्कत होती है।
हाँ, पानी के लिए भी दिक्कत होती है। पीने के लिए पानी नहीं है यहाँ और ग्राउंड भी ख़राब है तो पैर वैर सब इंजर्ड होते हैं हम लोगों का।
तो अभी तक कोई टीम यहाँ पर जांच वांच करने के लिए आई है कि नहीं आई है आज तक इन समस्याओं का?
नहीं आए हैं।
शिकायतें आप लोगों ने बताई थी, अभी तक कितनी बार जा चुकी है?
शिकायतें हमने लगभग बहुत बहुत बार की है, लेटर भी बहुत बार दिया, लेटर हम लोग तीन बार दिए हैं।
लेकिन लेटर तीन बार हम लोग दिए हैं।
हाँ,
हाँ।
लिखित रूप में तीन बार शिकायत और मौखिक रूप में अनगिनत।
अनगिनत।
अनगिनत। और हम लोग करीब डेढ़ साल पहले ये दिए हैं, लेकिन ये बैडमिंटन वाले भैया लोग डेढ़ महीने पहले दिए और उनका बनना चालू हो गया। हम डेढ़ साल से दे रहे हैं, वो कुछ नहीं हो रहा है उसका।
अब हम लोग क्या एथलीट नहीं है क्या, खाली वही लोग प्लेयर हैं?
वही लोग प्लेयर हम लोग नहीं है।
मतलब कुरुद के इस अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम पे बैडमिंटन वालों को, बैडमिंटन प्लेयर्स को ज़्यादा प्राथमिकता दी जा रही है, बाकी एथलीट्स को नहीं।
जबकि
आखिर ऐसा क्यों, आप बताइए। अब
हम लोग के ग्राउंड से भी बहुत सारे नेशनल स्टेट प्लेयर्स निकले हुए हैं, फिर भी अब अब वही लोग जान पाएंगे कि इसका क्या रीज़न है, वो लोग ऐसा क्या क्यों कर रहे हैं। अब वो उनकी मंशा है, वो वही जान पाएंगे। आ, लेकिन ऐसा भेदभाव क्यों हो रहा है वो वो तो हम लोग को भी समझ में नहीं आ रहा है कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं।
ये जो बन रहा है आपका नया बैडमिंटन कोर्ट, ओके, ये कौन से विभाग के द्वारा बनवाया जा रहा है?
जी।
नगर पंचायत की कैसे क्या?
ये पी डब्ल्यू इसका टेंडर निकाले थे वो नगर पंचायत।
ओके,
हाँ, और इसको इसको बना रहे हैं पी डब्ल्यू डी।
अच्छा ऐसा है, नगर पंचायत के द्वारा इसका टेंडर निकाला गया और पीडब्ल्यूडी के द्वारा इसे बनाया जा रहा है। नगर पंचायत कुरुद के लिए एक सबसे बड़ा सवाल हमारी ओर से कि जब बैडमिंटन कोर्ट के लिए जो डेढ़ दो महीने पहले ही जिसके लिए आपके पास लिखित में निवेदन गया था, उसकी तैयारियां शुरू हो गई, वो बनना शुरू हो गया। लेकिन ये जो प्लेयर्स है, ये जो एथलीट्स है, जो लगातार कई सालों से इस क्षेत्र में लगातार खेल को आगे लेके जा रहे हैं, डेढ़ सालों से इन्होंने आपके पास तीन बार लिखित में शिकायतें दी, अनगिनत बार मौखिक रूप में शिकायतें दी। इसके बावजूद इस अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम में शौचालय की व्यवस्था नहीं, बिजली की व्यवस्था नहीं, पानी की व्यवस्था नहीं, फिर भी आप सभी खामोश। आखिर ऐसा क्यों? कहाँ जा रहा है मेंटेनेंस का पैसा? क्या खाना पूर्ति हो रही है मेंटेनेंस के पैसों के साथ? ये सवाल है Dabang Rajdhani का। और यहाँ पर खेलने वाले और यहाँ पर प्रैक्टिस करने वाले ये सभी एथलीट्स का। अब देखना ये होगा कि प्रशासन की टीम कब इस ओर रुख करती है और कब अपनी गलतियों को सुधारती है, ये तो वक्त ही बताएगा। आप बने रहिए Dabang Rajdhani के साथ। ये देखिए, ये है वो मंच, ये है वो स्टेज जहां पर आज से दो दिन पहले कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी जी का आगमन हुआ था चुनावी माहौल के लिए और चुनावी प्रचार के लिए। लेकिन यहाँ पर आने वाली कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी जी ने भी यहाँ के खिलाड़ियों को होने वाली समस्याएं जैसे पानी की समस्या, बिजली की समस्या और शौचालय की समस्या, किसी भी विषय पर एक बात भी नहीं की। जी हाँ, उस स्टेडियम की समस्याओं के बारे में प्रियंका गांधी जी ने एक छोटी सी बात भी नहीं की, जिस स्टेडियम पर खड़े होकर प्रियंका गांधी जी छत्तीसगढ़ की समस्याओं को दूर करने की, देश की समस्याओं को दूर करने की और छत्तीसगढ़ में एक अच्छी सरकार स्थापित करने की बात कर रही थी। अब सवाल ये खड़ा अब सवाल ये खड़ा होता है कि जिस स्टेज पर, जिस मैदान के स्टेज पर खड़े होकर प्रियंका गांधी जी अच्छे सपने दिखा रही थी छत्तीसगढ़ की जनता को, सबसे पहले उसी स्टेडियम की समस्याओं को दूर की करना उनके मन में क्यों नहीं गया। और हमने आपको बताया जैसा कि यहाँ पर बिजली की समस्या थी, अभी यहाँ पर हमें सूत्रों से पता चला और खिलाड़ियों से भी बातचीत करके पता चला कि जब प्रियंका गांधी जी का यहाँ पर आगमन हुआ था तो इसके जस्ट पीछे में है रेस्ट हाउस, वहाँ से बिजली की सुविधाएं एक से दो दिनों के लिए, कार्यक्रम जब तक चलने वाली थी तब तक के लिए बिजली की सुविधाएं रेस्ट हाउस से इस स्टेडियम पर आ गई। लेकिन ये जो बच्चे, ये जो खिलाड़ी यहाँ पर रोज़ खेल खेलते हैं, यहाँ पर रोज़ आकर अपने खेलों की यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं, उनके लिए अभी तक बिजली की व्यवस्था नहीं हो पाई। अब सवाल ये उठता है कि क्या सिर्फ राजनीतिक पार्टी के बड़े-बड़े पदाधिकारियों के आगमन पर उनके चुनावी कार्यक्रमों के लिए ही बिजली की व्यवस्था, पानी की व्यवस्था और शौचालय की व्यवस्था उपलब्ध कराई जाएगी, जबकि यहाँ पर रोज़ खेलने वाले इस स्टेडियम पे खेलों को जो खिलाड़ी यहाँ पर आते हैं उनके लिए यहाँ पर बिजली नहीं, उनके लिए यहाँ पर पानी नहीं, और बड़े-बड़े नेताओं के लिए यहाँ पर पानी से लेकर बिजली सभी चीज़ों की सुविधाएं उनके आने से पहले ही यहाँ पर उपलब्ध हो जाती है और उनके जाने के बाद सारी सुविधाएं वापस वापस चली जाती है। आखिर ऐसा क्यों?
सवाल है छत्तीसगढ़ के शासन से, छत्तीसगढ़ के प्रशासन से। आप कुछ कह रहे थे यहाँ पर कबड्डी का ग्राउंड है, मुझे तो यहाँ पर कबड्डी का ग्राउंड दिखाई नहीं दे रहा है। आप बताएंगे कहाँ पर है कबड्डी का ग्राउंड?
ये देखिए कबड्डी का ग्राउंड है ये।
कौन सा कबड्डी का ग्राउंड है?
ये।
ये कबड्डी का ग्राउंड है।
जी।
जी हाँ, हमारे दर्शक, छत्तीसगढ़ की आम जनता देख लीजिए, ये कबड्डी का ग्राउंड है। अब आप ये बताइए कि यहाँ पर कोई खिलाड़ी कबड्डी कैसे खेलेगा? इन झाड़ों में खेलेगा कबड्डी? इन ऊपर नीचे ज़मीनों पर खेलेगा कबड्डी? ये कबड्डी का मैदान कैसा हालत कब से है?
ये ये जब से बना तब से ऐसा हालत है।
कितने सालों से बना है ये कबड्डी का मैदान?